प्रतिष्ठित बॉलीवुड अभिनेता Shah Rukh Khan ने हाल ही में अपनी फिल्म jawan के रिलीज के बाद के कार्यक्रम के दौरान अपने cool shots पर निर्देशक एटली की प्रतिक्रिया के बारे में जानकारी साझा की। Mumbai के YRF studio में आयोजित इस कार्यक्रम में jawan की जबरदस्त सफलता का जश्न मनाया गया, जो दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़ रही है। Shah Rukh Khan ने फिल्म को मिली सकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए आभार जताया और इसे ऐतिहासिक सफलता बताया। इस कार्यक्रम में अनेक साथ फिल्म की प्रमुख हस्तियां शामिल हुईं, जिनमें Deepika Padukone, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Ridhi Dogra और पूरी कास्ट और crew शामिल थी। इस सभा के दौरान खान ने अपने कथित cool shots पर एटली की प्रतिक्रिया पर प्रकाश डाला। खान के अनुसार एटली ने लगातार इन शॉट्स को क्लास के बजाय मास के रूप में लेबल किया। खान ने विनोदपूर्वक अनेक शैलियों में अंतर को ध्यान में रखते हुए कहा, वाह मास है और मेन क्लास हूँ। उन्होंने निर्देशक को खुश कराने के प्रति अपने समर्पण पर जोर दिया और बताया कि अभिनेताओं के लिए अपने निर्देशकों को खुश कराना कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि अनेकी दृष्टि अंततः दर्शकों की धारणा को आकार देती है। Shah Rukh Khan ने jawan को सिर्फ एक फिल्म से कहीं अधिक बताया, यह एक ऐसी भावना है जो हर भारतीय के मन में गूंजाती है। उन्होंने jawan को सैनिकों, माताओं, लद्दाखियों और निगरानीकर्ताओं सहित भारतीय समाज के विभिन्न पहलुओं के प्रतीक के रूप में चित्रित किया। खान ने jawan की बहुमुखी प्रकृति की प्रशंसा की, यह स्वीकार कराते हुए कि सभी व्यक्तियों की तरह jawan कमजोर और मजबूत, सही और गलत दोनों हो सकते हैं। उन्होंने यह कहते हुए निष्कर्ष निकाला कि jawan हर ईमानदार भारतीय में अच्छाई और प्रेम का प्रतिनिधित्व कराता है। फिल्म jawan में Shah Rukh Khan के साथ नयनतारा है और यह 7 सितंबर को रिलीज हुई थी और इसे जबरदस्त सफलता मिली और इसने सिनेमाई इतिहास में अपनी जगह पक्की कर ली।